Hello friends, welcome to yummy tummy kitchenz. आज मैं बनाने जा रही हूँ nawabi chicken, जो बहुत ही टेस्टी एंड बहुत ईजिली बनकर तैयार हो जाती है। आप मेहमानों के लिए या फिर घर वालों के लिए बनाएं एंड तारीफ़ें पाएँ। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। सबसे पहले कुछ मसाले पीसेंगे, तो काजू, नारियल की पाउडर और हरी इलायची, ये सारी चीज़ें मिलाकर हम पीस लेंगे हाफ कप दूध डालकर। अब चिकन पीसेस लेंगे, ये 500 ग्राम चिकन है। इसमें हम डालेंगे दही हाफ कप, पिसी हुई जो हमारी मसाला थी काजू वाली वो पेस्ट डालेंगे। और ये अनियन है, प्याज को मैंने पहले अच्छे से ब्राउन कर लिया था और उसे दरदरा सा मिक्सी में ही बस एक पल्स चला दिया था। एंड एक टीस्पून अदरक की पेस्ट, एक टीस्पून लहसुन की पेस्ट, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालें, नमक डालें स्वाद के अनुसार या फिर एक टीस्पून डालें। और ये एक टीस्पून है, एक टेबल स्पून है chicken masala pwdr। और इस जिस तेल में हमने फ्राई किया था अनियन को, वो तेल हम इसमें डालेंगे। इंग्रेडिएंट्स सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किए हुए दोस्तों, आप वहां जाकर अच्छे से चेक कर लीजिएगा। अभी हम इसे एक घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे। अगर एक घंटा मैरिनेट हो जाएगा फिर हमें कढ़ाई में तेल नहीं डालना है क्योंकि तेल ऑलरेडी इसमें डाला हुआ है। हम जस्ट पैन को ऑन करेंगे और ये चिकन के पीसेस, मैरिनेटेड चिकन इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा और पानी भी डाल दें ताकि मसाला पूरा निकल जाए। एंड इसे थोड़ा सा चला लेंगे और फिर ढक्कन लगाकर हम पहले तेज एक बॉयल आने देंगे। जब ये तेज में एक बॉयल आ जाती है तो हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए धीमी आंच पर छोड़ देंगे। इस तरीके से हमें धीमी आंच पर इसे छोड़ देना है। पंद्रह से बीस मिनट धीमी आंच पर छोड़ने के बाद हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून garam masala pwdr और ढक देंगे। फिर इस तरीके से मतलब पकाते जाना आपको। और देखिए कि तेल भी छोड़ने लगे, धीरे धीरे वो खुद तेल भी छोड़ देता, पूरे अच्छे से मसाला भुन भी जाती है। एंड इसमें हम थोड़ी सी धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। आप चाहे तो धनिया पत्ती स्किप भी कर सकते हैं, मुझे बहुत अच्छी लगती है धनिया पत्ती इसलिए मैं डालती हूँ, पर ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप से थोड़ा कम गर्म पानी। आप देख लीजिए आपको थिकनेस कितनी चाहिए, लेकिन जनरली इस टाइप की ही थिकनेस रहती है nawabi chicken में। तो देखिए, और ढक देंगे हम। फिर देखिए कितनी ज़बरदस्त सी हमारी nawabi chicken बनकर तैयार है। चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। चपाती नान किसी के साथ भी खाएं। एंड दोस्तों अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना बनाने के बाद। एंड सब्सक्राइब करें हमारे मोटिवेशन के लिए अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो, ऐसी इजी tasty recipes के लिए। Thank you for watching guys.